गाइज गुड मॉर्निंग कैसे हैं आप सब में अच्छी हूं उम्मीद है कि आप सब भी अच्छे होंगे इस तो गाइज देखिए यह है मॉर्निंग का टाइम मॉर्निंग के बज़ चुके हैं ग्यारा मतलब ग्यारा से उपर का टाइम हो रहा है और आप दून्द का देखे तो दून देखिए दून इतना पड़ा हुआ मतलब कुछ दिखाई नहीं दे रहा है बहुत ही ज्यादा दून जो है पड़ी हुई है यह देखो और यह नहीं उठने वाली है सारा दिन कल भी न आपको बता दू कि देखो यह जो कपड़े सुखाने वाला तार रहता ना इसमें आपको पानी देख रहा होगा यह देखो पानी इतना ज्यादा ओस इतनी ज्यादा दून जो है यहाँ पर पड़ रही है यह देखिए और यह सोक से छट पे रह गई थी तो सोक के ओपर कितना ज्यादा पानी है तो यहां पे तो अभी मतलब कि 15-20 दिन यही हाल रहने वाला है और यह मेरी प्लांट्स का हाल देखिए दून के कारण यह भी मझे लग रहा खराब हो जाएंगे तो मैं आपको बता दूँ कि मुझे यहां से कुछ प्लांट्स नीचे लेके जाने होंगे यह यह देखो यह अ एक प्लांट्स क्योंकि यह इंड॓र प्लांट्स है और यह साइद दून से खराब होने लग गया यह देखिए दून के कारण इसकी पत्तिया खराब होने लग गई है तो मुझे इसको नीचे लेके जाना पड़ेगा तो मैं इसको उठा लूँगी अभी थोड़ा सा काम वाम करके ये खराब होने लग गया है और ये मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है प्लांट तो मुझे उठाई लेना चाहिए एक ये वला उठाऊंगी और एक ये वला उठाऊंगी इसका भी यलो यलो कलर होने लग गया और मैं आपको बता दूँ कितना बुरा हाल है इतनी ज़्यादा ठंड है तो मैंने कितना कपड़ा पहना हुआ मैं दिखाती हूँ आपको वैग कैमरे से तो देखिए इतना ज्यादा ठंड है और एक कैप दूसरा कैप एक जैकेट दूसरा स्वेटर तीसरा गरम और सोक्स भी पहनी है पजामा भी गरम है मतलब इतने ज्यादा कपड़े पहने हुए हैं फिर भी बहुत ज्यादा ठंड जो है मुझे लग रही है और पीछे का हाल देखिए आप दून्त तेज हो रही है मतलों कम नहीं हो रही पढ़ रही है और ज्यादा यह देखिए सामने और ज्यादा पढ़ रही है सारा दिन दी उठने वाली है तो मैं कर लेती हूं अपना काम खतम जाडू पोछे का जाडू पोछे का काम खतम करके उसके बाद वो अपने प्लांट्स जो है अंदर लेके आऊंगे तो अपनी पोड़ियां साफ कर लूँ पहले तो मैं उसी के बाल प्लांट मुझे अंदर लेके आने हैं और अपनी पोड़ियों पर रखने हैं नहीं तो खराब हो जाएंगे वह बाहर तो मिलती हूं आप से थोड़ी तेर में ओके अब आगे हैं निचे छट से तो नीचे का हल्दी की तो मैंने कमरे जो है मतलब की क्लीन कर लिया भी जाडू पोचा करना है खाली डश्टिंग किया है वैट सीट वगारा साफ कर दिया है और यह मैं आपको बता दूं कि यह देखिए हीटर और यह हीटर जो है सारा दिन चलता है रात को यादी रात तक चलता क्योंकि ठंड ही बहुत ज्यादा है औ मैं जो मतलब हीटर के पास से उठने का मन ही नहीं करता है दिल तो करता है कि बस हीटर लगा के रजाई लेकर बैठे ही रहें और कुछ कामदामना करें और यहां लगता है कि खाना भी कहीं से बन के आजे सब कुछ जो है बैट पे मिल जा तो अच्छा है मतलब पानी को तो एक आभि मन नी करता पानी इतना जड़ा ठंडा जो है हो जाता है और मुझे एक call आ रहा है पहले मैं call उठा लेती हूँ तो मैंने जैसा कि मुझे आ रहा है call तो मैंने उठा लिए है call और 2 मिन बाद हो गई है और अभी मैं बैठ गई हुँ जाएगा और सच में इतना मेंगा प्लांट्स मिरते हैं नर्शरी में इतने मन से हम उनकी देखवाल करते हैं अगर एक भी प्लांट मेरा खराब हो जए तो मुझे तो बहुत ज्याला दुख होता है और मैं आपको बता दूँ कि आज मैंने बच्चों को पांच-पांच कपड ने आके बेजा हुआ इतना ज्याला ठंड है तो चलिए मैं कर लेती हूं काम उसके बाद आपको कुछ शेयर करूंगी आपके साथ तो आज तो मैं ये विंटर का ही ब्लॉग लेके आई हूँ और मिर्ट्र का ही मतलब दिए आपके साथ शेयर करूंगी तो मिरति हूं आप स तो प्रेंड मैंने तो नो फांट चना को अंदर रिखती हैं तो इसको भी मैं नीचे लेके जाती हूँ तो मैं आपको दिखा दूँ कि मैंने प्लांट कहां पर रखे यह देखिए यहां पर रख दिया है अंदर और अंदर यह सही रहेगा नहीं तो बाहर खराब हो जाता एक दम तो इसलिए मैंने यहां को अंदर रख दिया है यह बाकई छत पर यह भा कि किर आएक बधाया प्लांत हो इसकी सारी ब्लांट में नीचे रखे हुएं तो यह वाले में अंदर ही रखे हुए हैं तो अभी हम आ चुके हैं नीचे और आपको अंदेरा लग रहा है क्योंकि है तो दिन है लेकिन डे और नाइट सेम है तो अब यह आपको दिखाऊं मैं बाहर सो गाईज आपकी चुकियों मैं अभी रूम में और रूम में दिखाऊं तो मैंने ये देखो रजाई रख लिया है और अभी मैं बैड जाओंगी मतलब कि अभी मेरे पास दो गंटे फ्री हैं तो सब के ब्लॉग देखोंगी और अभी रजाई में बैड जाओंगी क्योंकि ठंड है तो यही था मेरा आज का ब्लॉग जो मैंने आपके साथ शेयर किया है और एक कल ब्लॉग लेके आओंगी तब तक के लिए बाबाई गाईस मिलूगी आपसे और हाँ लाइक करना शेयर करना कमेंट करना विल्कुल भी मत भूलना बाबाई